नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आलोक। स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने ही चैनल awadh ka alok पर। जब हस्बैंड वाइफ दोनों वर्किंग होते हैं तो उस कंडीशन में सफ़र अगर कोई करता है तो वो है बच्चे। हम लोगों के साथ साथ शिव को भी सुबह सुबह उठना पड़ता है, स्कूल जाना पड़ता है और ये दिनचर्या जो है वो अब रोज़ की हो गई है। इसको भी धीरे धीरे आदत पड़ रही है। शाम को लौटने के बाद बारिश चूँकि हो रखी थी और एडेनियम जो मैंने ऑनलाइन लिए थे, इनकी कुछ पत्तियाँ जो है वो ब्लैक पड़कर गिर रही थी। इस वजह से मैंने इसके ऊपर फंजीसाइड का घोल डालना जो है वो सही समझा। और समय रहते अगर ये स्प्रे हम कर लेंगे तो फिर आगे चलकर दिक्कत नहीं होगी, वरना फिर होता क्या है कि अगर किसी चीज़ को हम लेट गो कर देते हैं तो आगे चलकर जब वो चीज़ें बड़ी हो जाती हैं फिर वो रिकवर नहीं हो पाती हैं। इस वजह से जो है समय रहते छिड़काव कर लिया गया। शाम का समय था तो सब लोग यहीं पर बैठे हुए थे। बारिश नहीं हो रही थी, वरना बारिश जब होती है तो लगभग सबको अंदर ही रहना पड़ जाता है। और धीरे धीरे करके मैंने अपना पूरा गार्डन तो नियर अबाउट ऊपर शिफ्ट कर लिया है। ये थोड़ा सा यहाँ पर बचा हुआ है। मैं एडेनियम को डर के मारे छत पे नहीं ले जा रहा कि अगर बारिश में ये भीग गए तो फिर ये कहीं ख़राब ना हो जाए। लेकिन जब सारे प्लांट्स अगर चले जाएंगे तो फिर ये अकेले क्या करेंगे। तो शिव यहाँ पर बैठे हुए हैं और सबके साथ बैठकर जो है सबकी बातों को सुनना। अगर यहाँ पर मैं छिड़काव कर रहा था तो इसको भी बहुत ध्यान से ऑब्जर्व कर रहे थे। बेटा, बेटे का नंगू पंगू वीडियो मत बनाना, मेरा बेटा नंगू पंगू है।
बंदर।
हाँ। अब ये क्लिप है आज की। सुबह सुबह जब मैं उठा तो मैंने देखा जो इंडोर गार्डन के अंदर इस साइड में प्लांटर्स थे उनमें बारिश का पानी नहीं पहुंचा था और बारिश के पानी, बारिश का पानी लग रहा होगा ये सोच सोच कर मैंने इन पौधों में पानी नहीं दिया था और इस वजह से जो है ये पौधे, इनकी मिट्टी जो है बिल्कुल सूख सी गई थी। अगर हम अपने प्लांट्स से रेगुलर टच में नहीं रहते हैं तो इस तरीके की अनहैपनिंग चीज़ें जो हैं हो जाती हैं और फिर बाद में जब पता चलता है तो चीज़ें हाथ से बाहर चली गई होती हैं। तो अंडर वाटरिंग, चूँकि ओवर वाटरिंग होना ख़तरनाक है पौधों के लिए, तो अंडर वाटरिंग भी रहना सही नहीं है। अंडर वाटरिंग रहने पर क्या होता है कि पत्तियां अपने आप पीली होकर गिरती हैं और ओवर वाटरिंग होने पर भी सेम प्रॉब्लम होती है। तो फिर दोनों ही चीज़ों का बैलेंस बनाकर रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। शाम का समय हो गया था और मैंने शिफ्टिंग की कुछ पौधों की छत पर और उसके बाद मैंने देखा ये जो मेरे ड्रेसिना के पौधे हैं, इनमें पाइप से पानी देने की वजह से ऊपर से इसकी पूरी मिट्टी हट गई है, जड़ें खुल गई हैं। लेकिन मैं एक चीज़ और भी देख रहा था, इसकी जड़ें जो कि बहुत ज़्यादा नीचे से बढ़ गई, तो देखिए साइड में पॉट में बिल्कुल स्पेस सा बन गया है। दो रीजन इसके हो सकते थे, या तो चींटियाँ हो गई हैं या तो फिर जड़ें जो है बहुत ज़्यादा अब फैल गई हैं और प्लांट रूट बाउंड हो रहा है। तो दोनों ही चीज़ें सही निकली, मेरा दोनों ही अंदाज़ा सही था। चींटियाँ तो ऐसे ही इसके अंदर घुसी हुई थी कि जैसे लग रहा था कि मैंने इन्हीं के लिए पूरा बनाकर प्लांट लगाकर रखा है। देखिए ये पूरी रूट जो थी, पूरा रूटिंग इनका सिस्टम जो था उसमें मिट्टी नहीं थी, उसमें सिर्फ चींटियाँ थी, उन्होंने पूरा स्पेस खाली कर दिया था। अब इसको कुछ देर, थोड़ी देर ऐसे ही रखूँगा। और उसके बाद जो ये सॉयल मिक्स था, ये मेरे पुराना पुराना प्लांट जिसमें मैंने अपना कैना लिली लगाया, कला लिली लगाया हुआ था, वही मिट्टी है। तो इस मिट्टी में थोड़ा सा cocopeat मिक्स करूँगा और उसके बाद थोड़ी सी हल्दी डालूँगा, क्योंकि चींटियों को भगाने का जो सबसे आसान उपाय है वो हल्दी ही है। अगर चीट आप हल्दी का इस्तेमाल करते हैं अपने पॉटिंग सॉइल में तो फिर चींटियाँ बहुत जल्दी जो है भाग जाती हैं। यहाँ पर बहुत गंदगी भी हो जा रही थी और शाम का समय था तो सफाई का कोई चांस नहीं था, तो मैंने सोचा अब गंदा हो ही जाने दो, जब अच्छे से रिपोर्टिंग कर लूँगा तो उसके बाद खुद ही मैं साफ़ कर दूँगा। तो आप लोगों को मैंने पहले भी बता रखा है कि मेरे पास ना ही पॉटिंग सॉयल है इस समय, गार्डन सॉयल, और ना ही कंपोस्ट है। मैंने कंपोस्ट तो जो है मजबूरन ऑनलाइन ऑर्डर किया, वर्मी कंपोस्ट, जहाँ पर मेरे यहाँ लोकल सिटी में वर्मी कंपोस्ट मिलती है जिस जगह पे, वहाँ है क्या कि इस समय अंडर कंस्ट्रक्शन होने की वजह से वो एरिया पूरा, वहाँ पर फोर व्हीलर नहीं जा सकती है और टू व्हीलर से चीज़ें लेकर वहाँ से आया नहीं जा सकता, क्योंकि मिट्टी ही मिट्टी फैली हुई है, कोई पैदल जाने की हिम्मत नहीं करता उधर। तो इस वजह से ये दोनों ही चीज़ें मेरे पास नहीं हैं और मेरी खुद की बनाई खाद जो है वो ऑलरेडी भीग कर ख़राब हो गई है। अब इस वजह से जो पुरानी मिट्टी थी उसी में cocopeat मिलाकर काम चला ले रहा हूँ। और इस समय ज़्यादातर मुझे जो रिपोर्टिंग्स करनी हो रही हैं मैं यही कर रहा हूँ, जो मेरे पास पुरानी मिट्टी है उसी के अंदर cocopeat वगैरह डाल डाल के अपना काम किसी तरीके से चला रहा हूँ। तो ये रिपोर्टिंग जो है मेरी कंप्लीट हो गई और अब बारी है इसके अंदर वाटरिंग करने की। शिव भी सोकर जो है उठ चुके हैं, सो रहे थे और सोकर अभी अभी उठे हुए हैं। तो वाटरिंग कर दिया अच्छे से। अब कुछ ज़्यादा ही फैल गया, मतलब मिट्टी नीचे ऑलरेडी थी, मैंने पानी दिया इस तरीके से स्प्रेयर से जब, तो ये पानी ऐसा फैल गया कि पूरा नीचे कीचड़ सा हो गया। मुझे अंत में वाइपर भी लगाकर साफ़ करना पड़ा। खैर जब फैलाया था खुद तो साफ़ भी खुद ही करना पड़ेगा। फाइनली जो है अगर आप बारिश के टाइम पर ये सारी चीज़ें देखिए अपने गार्डन के अंदर, कि चींटियाँ वगैरह का बहुत ज़्यादा ध्यान देना है, क्योंकि चींटी इस टाइम पर गार्डन के अंदर आकर गमलों में अपना सेफ़ स्थान ढूँढने के चक्कर में सारी मिट्टी जो है बर्बाद कर देती हैं और फिर पौधे हमारे ख़राब होने लगते हैं। हालांकि उनको इस चीज़ का ज्ञान नहीं होता है, वो तो अपना, अपने आप को, अपने जीवन को बचाने के लिए ऐसा करती हैं, लेकिन उस चक्कर में हमारी मेहनत बर्बाद हो जाती है। और इस समय गार्डन में बहुत सारे अनचाहे मेहमान आ रहे हैं। मेंढक जो है, हालांकि इस बार हर बार की अपेक्षा इस बार काफ़ी कम है, वरना हर बार तो शाम के समय जैसे जैसे शाम का समय होता था, पता नहीं कहाँ से इतने सारे मेंढक आ जाते थे कि पता ही नहीं चलता था। देखिए एक यहाँ पे मेरे फेस्टल पाम के अंदर बैठा हुआ है। खैर, अब ये कहाँ वीडियो यहीं पर एंड करते हैं। मिलेंगे आप लोगों से किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.